नवश्पर मैं मंजूरूद्याल और आप सभी का स्वागत है लाइव टीवी समाचार में बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरब दबंगो की दबंगई गाउ में लगे तीस वर्ष के खड़ंजे को उखाड़ा सुल्तान पुरत प्रदेश की योगी सरकार फले ही दबंगो की दबंगई को कुछ चलने का प्रयास कर रही हो किन्तो दबंगो के मनोबल दिन प्रति दिन बढ़ते ही नजर आ रहे हैं जिसका जीता जाकता उदाहरण हलियापुर थाना छेतर के ग्राम सभा पिपरी में देखने को मिला है गाउ के निवासी दबंग अजय कुमार सिंग और फ मिन्टू पुत्र रमाकान सिंग गाउं में लगे करीब 30 वर्ष पुराने सरकारी खड़ंजे को दबंगई के बल पर उखार कर फिंग दिया ग्रामिलों ने रास्ता बंध होता देख और सरकारी धन के नुकसान की जाने की सूचना जिलापंचा सदसे नरेश्च चंद्र उपाध्याय और फदीपु को बताया जिस पर जिलापंचा सदसे ने लिखेश चिकायत की प्रार्थना पत्र थाना ध्यक्ष हलियापुर को दिये कर उचित कारिवाई करने की मांग की है लाइफ टीवी समचार के लिए सुल्तान पुर से महेश नारायन द्वेदी की रिपोर्ट प्राइब करेंदे की मांग की धогनान पुर्ट